नमस्कार, सन्मार्ग लाइव में आपका स्वागत है। दिन भर की तमाम प्रमुख खबरों पर नजर डालने के लिए अपने वरिष्ठ सहयोगी के पास चलती हूँ।
देखिए रूपम, दिन भर की झारखंड की खबर बताएँ तो लोकसभा चुनाव को लेकर के आज भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी पलामू में आए थे और उन्होंने वादा किया है कि इस बार अगर मोदी सरकार बनती है तो धारा 370 को हटा दिया जाएगा। दूसरी तरफ देखें तो रांची के कांग्रेस प्रत्याशी सुबोधकांत सहाय के प्रचार प्रसार में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री आए हुए थे बघेल जी, उन्होंने भी यहाँ अपना दौरा किया, चाहे चांडिल हो और मांझी हो। इसके अलावा कांग्रेस के जयराम नरेश भी आए, उन्होंने भी यहाँ अपना प्रत्याशियों को जिताने का दावा किया और कई खामियां गिनवाई। लेकिन दुखद बात यह है कि लगातार पुलिस के दावे या सरकार के दावों के बाद अपराधी आज भी बेलगाम है। धनबाद में आज भी गोलियां चली और अपना वर्चस्व कायम करने के लिए उन लोगों ने कई लोगों को फटकारा भी, डंडों से पिटाई भी की, जबकि राज्य में क्या पूरे देश में आचार संहिता लागू है, इसमें पुलिस की भूमिका अहम होती है, लेकिन पुलिस मुखिया के लगातार जो दावे हो रहे हैं वो बौने साबित हो रहे हैं।
देखो, आज की प्रमुख खबरों में एक तो यही है कि अब तीन राज्य में प्रथम चरण के चुनाव के जो तीन क्षेत्र हैं, पलामू, चतरा और लोहरदगा, वहाँ पर आज चुनाव प्रचार बंद हो गया। अब वहाँ सोमवार को वोटिंग होगी। और दूसरा यह है कि जैसा कि चुनाव आयोग ने निर्देश दिया था कि मतदान के 48 घंटे पहले तक जिस किसी भी पार्टी को या निर्दलीय प्रत्याशी को अपना घोषणा पत्र जारी करना है वो कर लेवे, उसके बाद नहीं कर सकता है। तो ये कह सकती हो कि एकदम लास्ट आवर में जेएमएम ने आज अपना घोषणा पत्र जारी किया और जो उसका शुरू से रहा है जल जंगल ज़मीन। हाँ, एक चीज़ है कि इस बार वो थोड़ा मुड़े हैं अलग, इसमें इस बार इन्होंने शिक्षा की बात की है, स्वास्थ्य की बात की है। जैसा कि इनका अलायंस है कांग्रेस के साथ।
झामुमो ने आज जो घोषणा पत्र जारी किया है वो मात्र मैं समझता हूँ कि औपचारिकता ही है, क्योंकि जल जंगल जमीन इनका जो नारा है वो तो है, लेकिन बहुत सारे मुद्दे उनको ये जो घोषणा पत्र में इन्होंने कहा है, पहले तो ये मान लिए कि भाई गठबंधन है, जो कांग्रेस का घोषणा पत्र है उसी को समर्थन कर रहे हैं। एक जो हमें खटका, ये कोल ब्लॉक आप जैसे जानते हैं यहाँ कोयला का बहुत बड़ा भंडार है और इसमें अवैध कोयला बहुत चलता है, तो ये लोग को हमेशा मांग रहती थी, झामुमो वाले कहते थे कि लोकल सेल होना चाहिए जिससे जो चोरी वगैरह रुकता है और वो समाप्त होगा और करोड़ों लाखों लोगों को नौकरी मिल जाएगी जो स्थानीय है, लाखों लोगों को अप्रत्यक्ष रूप से।
दिन भर की तमाम प्रमुख खबरों में बस इतना ही। फिर कल मिलते हैं। नमस्कार।